Bollywood के लीजेंडरी विलेन prem chopra अपने किरदारों के लिए आज भी याद किए जाते हैं। एक्टर ने कई फिल्मों में बतौर विलेन काम किया और इंडस्ट्री में अपनी एक खास पहचान बनाई। prem chopra और superstar rajesh khanna अच्छे दोस्त थे। दोनों ने एक साथ लगभग 19 से ज्यादा फिल्मों में काम किया है। prem chopra ने एक इंटरव्यू में rajesh khanna से जुड़ी कुछ पुरानी यादें शेयर की। इस दौरान उन्होंने बताया कि कैसे उस जमाने के सुपरस्टार रहे rajesh khanna फिल्म के सेट पर लेट आया करते थे। इस दौरान prem chopra ने खुलासा किया कि कैसे राजेश हमेशा सेट पर देर से आते थे और कैसे उनके देर से आने के नतीजों का सामना किसी और को करना पड़ता था। prem chopra ने कहा, rajesh khanna को कुछ लोगों द्वारा गलत समझा गया था, लेकिन काम के मामले में वह बहुत ईमानदार थे। उनके साथ एक ही दिक्कत थी कि अगर 9 बजे की शिफ्ट होती तो वे 12 बजे आते थे। तो मेरे साथ कुछ घटनाएं हुई। मैं मद्रास में हाथी मेरे साथी फिल्म की शूटिंग कर रहा था। फिल्म के निर्माता चिन्नप्पा थेवर बहुत सख्त व्यक्ति थे, इसलिए वह 6 बजे rajesh khanna को लेने के लिए एक आदमी भेजते थे। प्रेम ने आगे कहा, लेकिन तब भी rajesh khanna 11 या 12 बजे सेट पर पहुंचते थे। आखिर वे उस दौरान एक बहुत बड़े हीरो थे, तो थेवर ने एक आदमी नियुक्त किया था। जैसे ही rajesh khanna आएंगे, थेवर उस आदमी को पीटेंगे और गालियां देंगे। वे चिल्लाते, क्या हम तुम्हें पैसे नहीं देते, तुम देर से क्यों आते हो? ऐसा कई दिन तक चला और फिर rajesh khanna समझ गए कि क्या हो रहा है। इसके बाद उन्होंने धीरे-धीरे सही समय पर आना शुरू कर दिया। यहां बता दें कि rajesh khanna और prem chopra ने कटी पतंग, प्रेमनगर और डोली दो रास्ते जैसी फिल्मों में काम किया है। दोस्तों, Bollywood के इसी प्रकार के मजेदार मनोरंजक किस्से सुनने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.